जय हिंद दोस्तों, मेरा नाम है अतुल और स्वागत है आपका अपने यूट्यूब चैनल Atul Tech Bazaar में। दोस्तों बजट सेगमेंट की तो लेटेस्टली लॉन्च हुई 5G device हमारे पास में Moto G54 और Redmi 12 5G device, दोनों ही काफ़ी पॉपुलर डिवाइस है। Moto G54 device में पीछे आप देख सकते हो काफ़ी अच्छा एक्रेलिक डिज़ाइन मिलता है और Redmi 12 5G device में आपको ग्लास बैक डिज़ाइन देखने को मिलता है। Moto G54 device में 50 मेगापिक्सल का OIS camera मिलता है, साथ ही में 8 मेगापिक्सल का अल्ट्रा वाइड लेंस मिल जाता है, जबकि Redmi 12 5G device में 50 मेगापिक्सल मेन सेंसर और 2 मेगापिक्सल का डेप्थ सेंसर प्रोवाइड किया गया है। दोनों का ही बैक डिज़ाइन काफ़ी प्रीमियम लगता है। बात करते हैं डिस्प्ले की, तो Moto G54 device में 6.5 इंचेस का F H D plus one twenty hertz refresh rate वाला डिस्प्ले यहाँ पे मिलता है, जो कि काफ़ी अच्छी क्वालिटी का डिस्प्ले है। साथ ही में अगर Redmi 12 5G device के बारे में बात करें तो यहाँ पे 6.79 इंचेस का F H D plus 90 hertz refresh rate वाला डिस्प्ले मिलता है। दोनों मोबाइल में पंच होल डिस्प्ले के साथ कैमरा मिलता है। Moto G54 device में 16 मेगापिक्सल एंड 8 मेगापिक्सल आपको Redmi 12 5G device में मिल जाता है। यहाँ पे OS के बारे में बात करें तो Redmi 12 5G device MIUI 14 Android 13 के साथ मिलता है। स्टॉक एंड्रॉयड 13 आपको Moto G54 device मिलता है। यहाँ पे दोनों ही जो रैम वेरिएंट है हमारे पास में एट जी बी रैम वेरियंट हम यहाँ पे यूज़ कर रहे हैं। बात करें प्रोसेसर की तो MediaTek Dimensity 7020 वाला प्रोसेसर आपको Moto G54 device में मिलता है, जो कि एक six N M octa core processor है। Redmi 12 5G device में Qualcomm Snapdragon 4 Gen 2 वाला प्रोसेसर मिलता है, जो कि एक four N M octa core processor है। तो दोनों ही डिवाइस में काफ़ी तगड़े प्रोसेसर प्रोवाइड किए गए हैं। Redmi 12 5G device में 5000 mAh और Moto G54 device में 6000 mAh की बैटरी प्रोवाइड की गई है। 33 वाट की फास्ट चार्जिंग Moto G54 में मिलती है और Redmi 12 5G device में 18 वाट की स्लो चार्जिंग मिल जाती है। अब देखते हैं दोनों ही डिवाइस में कौन सी डिवाइस सबसे फास्टेस्ट है। दोस्तों चैनल पर नए हो सब्सक्राइब जरूर से कर लीजिएगा, बेल आइकन को भी प्रेस कर लीजिएगा ताकि जब भी ऐसे वीडियो अपलोड करूँ नोटिफिकेशन आप तक पहुँच जाए। चलिए फटाफट से स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले दोस्तों यहाँ पे हम बूटिंग टेस्ट करने वाले हैं और देखते हैं कौन सी मोबाइल सबसे फास्ट बूट होता है। दोनों मोबाइल को हमने सेम टाइमिंग पे रिबूट करने के लिए छोड़ दिया है और यहाँ पे मी और मोटोरोला दोनों ही मोबाइल के अपने अपने यहाँ पे कंपनी के लोगो आ चुके हैं। अब फटाफट से हमें ये देखना है कि बूटिंग स्क्रीन सबसे पहले कौन सा मोबाइल में मिलती है। यहाँ पे बूटिंग एनिमेशन तो आ चुका है मोटो और Moto G54 device यहाँ पे पहले बूट हो चुकी है। इस बूटिंग टेस्ट में clearly Moto G54 device winner बनती है। नेक्स्ट टेस्ट दोस्तों ऐप डाउनलोडिंग टेस्ट करने वाले हैं। दोनों ही मोबाइल आप देख सकते हो सेम वाईफाई Realme X7 से कनेक्टेड है। एक 50 MB के आसपास की ऐप इंस्टाग्राम को हम डाउनलोड कर रहे हैं और दोनों ही मोबाइल में यहाँ पे डाउनलोडिंग स्टार्ट हो चुकी है। अब यहाँ पे हमें देखना है कि ब्लू कलर का प्ले बटन हमें कौन सा मोबाइल प्रोवाइड करता है। थोड़ा सा हमने फास्ट फॉरवर्ड किया है और यहाँ पे आप देख सकते हो दोनों ही मोबाइल लगे हुए हैं, but Redmi 12 5G device ने इसे पहले डाउनलोड कर लिया है। इस डाउनलोडिंग टेस्ट में Redmi 12 5G device clearly winner बन जाता है।
अगला टेस्ट दोस्तों डाउनलोडिंग अपलोडिंग स्पीड टेस्ट करने वाले हैं। ओकला ऐप को हमने यहाँ पे सिलेक्ट किया है। इसके थ्रू यहाँ पे दोनों ही मोबाइल 5G wifi से कनेक्टेड है Realme X7 से। अब यहाँ पे देखना है कि कौन से मोबाइल की स्पीड, डाउनलोडिंग अपलोडिंग स्पीड दोनों ही हमें यहाँ पे ज़्यादा मिलती है। यहाँ पे रिजल्ट आ चुका है और अगेन से आप देख सकते हो डाउनलोडिंग अपलोडिंग दोनों ही स्पीड में Redmi 12 5G device again से यहाँ पे विनर बन गया है। इस टेस्ट में भी Redmi 12 5G device winner बनता है। नेक्स्ट है दोस्तों यहाँ पे हम rendering speed, video rendering speed test करने वाले। इसके लिए हमने यहाँ पे काइनमास्टर ऐप को सिलेक्ट किया है और उससे पहले हम परफॉर्मेंस आपको दिखा देते हैं। यहाँ पे QHD तक का परफॉर्मेंस आपको Moto G54 में मिलेगा और 1080p तक यानी कि FHD तक का परफॉर्मेंस Redmi 12 5G device में, यानी बेहतर आपको Moto G54 device में देखने को मिलेगा। सेम यहाँ पे हम वीडियो सिलेक्ट कर रहे हैं और 1080p 60 FPS पे हमने यहाँ पे वीडियो रेंडरिंग करने के लिए छोड़ दिया है। देखते हैं कि सबसे पहले आउटपुट यानी वीडियो रेंडर करके कौन सा मोबाइल देता है। तो आप देख सकते हो कुछ सेकंड पहले अगेन से Redmi 12 5G device ने इसे रेंडर कर दिया। इस टेस्ट में भी यही विनर बनता है। नेक्स्ट है दोस्तों यहाँ पे हम CPU throttling test करने वाले हैं। मोस्टली इस टेस्ट से पता चल जाता है कि मल्टीटास्किंग गेमिंग के तरफ अगर हम ज़्यादा यूज़ करते हैं मोबाइल को तो CPU को कितना थ्रोटल स्ट्रगल करना पड़ता है। इस टेस्ट में मिनिमम फाइव मिनट लगते हैं। हमने थोड़ा सा कट एंड फास्ट फॉरवर्ड किया है और यहाँ पे दोस्तों फाइव मिनट हो चुके हैं। और फिलहाल यहाँ पे अगर हम देख के आपको बताएं ग्राफ तो आप देख सकते हो मोस्टली यहाँ पे ग्राफ ऊपर की तरफ ही दिख रहा है और ऑलमोस्ट यहाँ पे ग्रीन लाइन दिख रही है Redmi 12 5G device में, लेकिन यहाँ पे येलो और ग्राफ इधर उधर थोड़ा सा दिख रहा है Moto G54 device में। अगर स्कोर देखें तो 93 वर्सेस 90 मिलता है। स्कोर थोड़ा सा यहाँ पे आपको Moto G54 device में मिलेगा, लेकिन स्टेबिलिटी आपको Redmi 12 5G device में देखने को मिल सकती है। ओवरऑल परफॉर्मेंस दोनों ही मोबाइल का बेस्ट मिलेगा। नेक्स्ट दोस्तों ऐप डाउनलोडिंग टेस्ट करने वाले हैं। बैकग्राउंड में कोई भी रनिंग ऐप नहीं है, क्लियर है बैकग्राउंड। और हम यहाँ पे कुछ डेली यूजेस के ऐप, ऑनलाइन ऑफलाइन गेम और कुछ सिस्टम ऐप को हमने सिलेक्ट किया। सबसे पहले यहाँ पे कैमरा ओपन करके देख लेते हैं किस मोबाइल का सबसे पहले कैमरा ओपन होता है। Redmi 12 5G device ने कुछ सेकंड पहले से पहले ओपन किया है। नेक्स्ट तो बेंचमार्क स्कोर ऐप को ओपन करते हैं और साथ में तो बेंचमार्क स्कोर भी हम दोनों डिवाइस का आपको दिखा देंगे। सबसे पहले Moto G54 device ने इसे ओपन किया है और एंटू बेंचमार्क स्कोर भी आप देख सकते हो ऑलमोस्ट आसपास ही मिलता है, साढ़े चार लाख के आसपास स्कोर मिलता है, लेकिन GPU score आपको थोड़ा सा Moto G54 device में देखने को मिलेगा। यहाँ पे नेक्स्ट ऐप को ओपन करते हैं जो कि टेम्पल रन गेम, और फटाफट से देखते हैं कि सबसे पहले प्ले बटन हमें कौन सा मोबाइल में देखने को मिलती है। Redmi 12 5G device ने इसे सबसे पहले ओपन किया है। नेक्स्ट दोस्तों यहाँ पे हम एक और ऐप को ओपन करते हैं जो कि एक गेम है कैंडी क्रश, और देखते हैं प्ले बटन सबसे पहले किसे मिलता है। Redmi 12 5G device ने इसे कुछ सेकंड पहले ओपन कर लिया है। नेक्स्ट कृष्णा गेम को ओपन करते हैं और देखते हैं कि यहाँ पे कौन सा फास्टेस्ट डिवाइस है जो इस ऐप को, इस गेम को सबसे पहले ओपन करता है। अगेन से Redmi 12 5G device ने इसे ओपन किया है, काफ़ी बड़ी लीड ये ले चुका है। ऑलमोस्ट यहाँ पे काफ़ी टेस्ट में ये विनर बन चुका है। और यहाँ पे हम लूडो किंग गेम को ओपन करते हैं। यहाँ पे अगेन से Redmi 12 5G device ने इसे ओपन किया है। नेक्स्ट यूट्यूब ऐप को ओपन करते हैं जिसमें आप ये वीडियो देख रहे हो। अच्छा लग रहा होगा वीडियो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर से करके रखिएगा। Moto G54 device ने इसे पहले ओपन किया है। नेक्स्ट क्रोम ब्राउज़र को ओपन करते हैं और यहाँ पे देख सकते हो दोस्तों ऑलमोस्ट दोनों ही डिवाइस ने सेम टाइमिंग पे ओपन किया है, दोनों ही विनर बनती है। ऑनलाइन शॉपिंग ऐप फ्लिपकार्ट को ओपन करते हैं, बिग बिलियन डेज आने वाला है और Moto G54 device ने इससे पहले ओपन किया है। Next online shopping app Amazon को ओपन करते हैं और इसे Redmi 12 5G device ने ओपन किया है। अब फटाफट से रैम मैनेजमेंट भी चेक करते हैं। तो ये था दोस्तों दोनों ही डिवाइस के बीच में full comparison plus deepest deepest speed test और मोस्टली टेस्ट में आपने ये देखा होगा Redmi 12 5G device clearly winner बनता है। यहाँ पे जो SD 4 Gen 2 वाला जो प्रोसेसर है, 4N processor, ये थोड़ा सा आपको मतलब अच्छा परफॉर्मेंस दे देगा अगर आप इसे कंपेयर करते हो Moto G54 device में अवेलेबल Dimensity 7020 वाले प्रोसेसर से। तो यहाँ पे तगड़ा मुकाबला तो नहीं बोल सकते, बट यहाँ पे परफॉर्मेंस आपको बेटर थोड़ा सा मिल सकता है Redmi 12 5G device में। वैसे दोनों ही डिवाइस अपने अपने प्राइस कैटेगरी के हिसाब से one of the best device है, Best 5G डिवाइस। हम यहाँ पे कंप्लीट 5G डिवाइस दोनों ही मोबाइल को बोल सकते हैं। यहाँ पे दोनों ही मोबाइल के रिगार्डिंग डीप रिव्यू चैनल पे अवेलेबल है। और यहाँ पे दोस्तों आपको बता दें प्राइसिंग के बारे में, तो Moto G54 डिवाइस का जो eight G B one twenty eight G B variant है वो सोलह हज़ार रुपये के आसपास अवेलेबल है और Redmi 12 5G डिवाइस का eight G B two fifty six G B variant साढ़े चौदह हज़ार रुपये के आसपास अवेलेबल है। Moto G54 डिवाइस में 33 वॉट की चार्जिंग भले ही मिल जाती है, वैसे चार्जिंग टेस्ट हमने किया है और ऑलमोस्ट टू आवर के आसपास इसको चार्जिंग करने में समय लग जाता है। वैसे Redmi 12 5G डिवाइस में 5000 mAh की बैटरी है और 18 वाट की स्लो चार्जिंग भले ही है, लेकिन इसे भी ऑलमोस्ट टू आवर लग जाते हैं फुली चार्ज होने में। वैसे दोस्तों दोनों ही डिवाइस के रिगार्डिंग अगर आपको कोई डाउट क्वेश्चन है तो आप हमें कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। चैनल पे और भी बहुत सारे इंपॉर्टेंट वीडियो चेकआउट जरूर से करिएगा। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में टेलीग्राम चैनल की लिंक है, लेटेस्ट अपडेट्स के लिए उसे ज्वाइन जरूर से कर लीजिएगा। इस वीडियो में दोस्तों फिलहाल इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ में, तब तक के लिए जन बोलते रहिए वंदे मातरम।